पुतिन के शुरू किए महायुद्ध को एक साल पूरा हो गया है। इस एक साल में यूक्रेन के कई शहरों को रूस ने खाक में बदल दिया है। रूस के टैंक्स ने यूक्रेन को मलबे में बदलने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। पुतिन को किसी भी हाल में यह युद्ध जीतना है। यह पुतिन के लिए अहम की लड़ाई बन गई है। यही वजह है कि पिछले एक साल की जंग में रणनीति बदली और किसी भी तरह जेलेंस्की को झुकाने की कोशिश की, लेकिन अब पुतिन ने सबसे खतरनाक प्लान तैयार कर लिया है। रूस ने दुनिया की सबसे शक्तिशाली परमाणु मिसाइल को तैनात करने का ऐलान किया है। यह मिसाइल है सरमात, जिसे शैतान टू भी कहा जाता है। यह कितनी खतरनाक है इसे ऐसे समझा जा सकता है कि सरमात मिसाइल की रेंज अठारह हज़ार किलोमीटर तक बताई जाती है। सरमात पैंतीस मीटर लंबी मिसाइल है। ये एक बार में दस जगहों पर परमाणु हमला करने में सक्षम है, जो दुश्मन के अलग अलग ठिकानों को निशाना बनाने में सक्षम है। यह हाइपरसोनिक स्पीड से यात्रा कर सकती है और मिसाइल डिफेंस को धोखा दे सकती है। जब से पुतिन ने अपने विनाशक सरमात को डिप्लॉय करने का ऐलान किया है, नाटो से लेकर पूरे यूरोप का खून सूख रहा है, क्योंकि रूस की सरमात मिसाइल अगर युद्ध में उतरी तो कीव से न्यूयॉर्क तक इसकी जद में आ सकते हैं। पुतिन के गुस्से ने दुनिया को तीसरे विश्व युद्ध के मुहाने में झोंक दिया है, जहां से लौट पाना अब मुश्किल लग रहा है। सरमात मिसाइल के बहाने पुतिन ने एक तरह से परमाणु युद्ध का ऐलान कर दिया है। पुतिन ने अमेरिका के साथ स्टार्ट परमाणु समझौते को खत्म कर दिया है।
पुतिन ने दुनिया को साफ संदेश दे दिया कि अब वो यूक्रेन युद्ध जीतने के लिए परमाणु हमले की हद तक भी जा सकते हैं। रूस की इस खतरनाक मंशा से अमेरिका भी बौखला उठा है।
One year ago, the world was bracing for the fall of Kyiv. Well, I just come from a visit to Kyiv, and I can report Kyiv stands strong. Kyiv stands proud. It stands tall.
रूस यूक्रेन युद्ध में अब जेलेंस्की एक प्यादे की तरह है। असली जंग अमेरिका से है, इसलिए पुतिन ने अमेरिका के दुश्मन शी जिनपिंग का समर्थन मांग लिया है। पूरी दुनिया में जितने परमाणु हथियार हैं उसके चार से पांच गुना परमाणु हथियार अकेले रूस रखता है। अगर रूस ने परमाणु हमला करना शुरू किया तो भी दुनिया का बच पाना मुश्किल होगा। जब तक दूसरे देश रूस को जवाब देने की सोच रहे होंगे तब तक पुतिन आधी दुनिया में तबाही मचा चुके होंगे।